तो आपको फिगर देखते ही समझ आ गया होगा। और क्वेश्चन भी, ये क्वेश्चन आपका देखिए थ्री मार्क्स का है, पर इसमें तीन पार्ट है। ये पहला पार्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर में आपका थ्री पार्ट है। थ्री पार्ट में से फर्स्ट पार्ट है और फर्स्ट मतलब इतना सिर्फ बताना है तो ये आपको वन मार्क्स का होगा। मतलब आप अगर फिगर बना दो ऐसे तो वन मार्क्स मिल गया, कुछ मत बोलो, खाली फिगर बना। बोला है draw V I characteristic of P N junction diode, मतलब पी एन जंक्शन डायोड का वोल्टेज करंट का कैरेक्टरिस्टिक फिगर बनाना है। पर हाँ, बनाएंगे तो ऐसे टीचर इस पे कुछ नहीं लिखने पर भी नंबर देता है, पर आप लिखोगे आपको क्या लिखना है क्या नहीं लिखना भूलना है, मतलब एक तरह से क्या इसमें लिखना नहीं भूलना है। आपको यहाँ दिखाना जो करंट फॉरवर्ड का होगा मिली एम्पियर में दिखाना है, और रिवर्स बायस का जो करंट होगा वो माइक्रो एम्पियर में दिखाना है। ये हमेशा याद रखिएगा, मिली एम्पियर माइक्रो एम्पियर, ये दो चीज़ आपको कभी नहीं भूलनी है, ठीक है। आपको मान लीजिए इस पे प्लस दिखाया है तो देखिए यहाँ से यहाँ तक जो करंट थोड़ा थोड़ा बढ़ा, उसके बाद यहाँ से ये क्या कर दिया, सडनली बढ़ना शुरू कर गया। इसको बोलते हैं नी वोल्टेज, और यही आपका थ्रेशोल्ड वोल्टेज है। इसके बाद जो आपका करंट क्या करेगा, बढ़ना शुरू होगा, क्योंकि इससे कम पे नहीं बढ़ता है, नाम मात्र बढ़ता है। और एक तरह से कह सकते हैं सिर्फ आपका जो जंक्शन पे जो आपके, अ, जंक्शन डायोड पे जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उसकी वजह से होता है। और इस तरफ अगर आप देखते हैं तो आपका क्या होगा, जब इधर से आपका देख रहे हैं यहाँ तक आपका करंट बढ़ा नहीं, बहुत थोड़ा करंट मिला, यहाँ आपका करंट जीरो नहीं हो सकता, थोड़ा करंट मिलता है। यहाँ पे देख रहे हैं आपका सडनली करंट बहुत तेज़ी से बढ़ा, तो ये आपका माइनस में होगा, ये वाला प्लस कोऑर्डिनेट करंट वो वोल्टेज का होगा, इसको रिवर्स वोल्टेज बोलेंगे। और जहाँ से सडनली बढ़ता उसका नाम होता है ब्रेकडाउन वोल्टेज, और ये रिवर्स बायस होगा और ये फॉरवर्ड बायस होगा। यहाँ फॉरवर्ड, यहाँ फॉरवर्ड बायस लिखना है, फॉरवर्ड बायस, ठीक है, ये फॉरवर्ड है और ये रिवर्स बायस है। तो आपने देखा ये फॉरवर्ड बायस है, इसको बोलेंगे, ये देखिए रिवर्स करंट है, ये फॉरवर्ड करंट है, ये माइक्रो एम्पियर में है, मिली एम्पियर में है, और यहाँ पे इसको ब्रेकडाउन वोल्टेज बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, जब बहुत ज़्यादा वोल्टेज बढ़ा देते हैं डायोड का ना, तो डायोड इतना ज़्यादा हीट हो जाता है, या तो ये मेल्ट करेगा या तो जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन होती है वो क्या होता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन उससे बाहर आ जाते हैं, उसको ब्रेक करके इतना हीटिंग होती है तो वो क्या करेगा, सेल छोड़ देगा। जैसे ही सेल सेल छोड़ेगा उसके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और होल्स फ्री हो जाते हैं। तो अगर रिवर्स है तो हमारा जो होगा, मान के चलिए होल्स अट्रैक्ट, आपका होल्स क्या होगा, बच जाएगा, और इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट होल्स को आगे बढ़-, बढ़ने के लिए क्या कर जाता है, मेजॉरिटी ऑफ कैरियर मिल जाते हैं, जिसकी वजह से आपको करंट बहुत सडनली बढ़ते दिखेगा। और ज़्यादा देर तक अगर आपको इसको करते रहे, अगर उसका इंटेंसिटी या कुछ नहीं बढ़ाते, डोपिंग नहीं बढ़ाएंगे, तो तुरंत ये ब्रेक कर जाए, क्योंकि इसीलिए ख़राब हो जाता है। तो एक्सपेरिमेंट करते समय बोला जाता है बेटा ऐसा एक्सपेरिमेंट करना तो आप थोड़ा थोड़ा देर के लिए इसको बंद कर देना, नहीं तो आप इसका ऑपरेटस ख़राब हो सकता है, हीट होके जल जाएगा।
पहले क्या होता है, डायोड बाहर लगा होता तो जल्दी खराब होता था, अब क्या है डायोड बाहर नहीं लगा है तो इस तरीके से थोड़ा सा अब टिकाऊ हो गया जो ऑपरेटर्स बन के आता, नहीं तो पहले क्या होता है हीट हो जाके तुरंत खराब हो जाता था। बच्चे अगर बहुत देर तक क्या वही एक्सपेरिमेंट को ऑन करके रखते थे तो हीट करके खराब हो जाता, ठीक है। तो अब ऐसा नहीं है। तो आपने देखा कि आपको क्या करना है, ये कैरेक्टरिस्टिक 1 मार्क्स गया तो आप सिर्फ फिगर बनाओगे तो आपको कैरेक्टरिस्टिक 1 मार्क्स जो है पोस्टेड कर दिया जाएगा। आपके टीचर आपको 1 मार्क्स क्या करेंगे, क्वेश्चन पेपर वाली कॉपी पे आपको नंबर दे देंगे, ठीक है। तो आप इस तरीके से आप समझ सकते हैं कैसे आपने फिगर बनाना है, क्या-क्या आपको लिखना है और 1 मार्क्स कहाँ से आपको मिल जाना है, ठीक है। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन आगे लेते हैं।